तो हेलो गाइज, Aaj ke es video me हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों माई फाइल जो है file manager या फिर माई फाइल जो दोस्तों आप जब भी टच कर रहे हो दोस्तों वो ऑटोमेटिक बैक हो जा रहा है, open nahi ho raha hai. दोस्तों अगर आप में भी ये back problem हो रही है और आपका file manager या फिर आपका माई फाइल जो है open nahi ho raha hai तो दोस्तों आप उसको कैसे प्रॉब्लम को फिक्स कर पाओगे, Aaj ke es video में दोस्तों यही बात करेंगे। उससे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, वीडियो को पूरे एंड तक देखना है। चैनल पे पहली बार आए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है। दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं अपने वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने mobile के प्ले स्टोर को open करना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको लिखना है माई फाइल, ठीक है, माई फाइल लिखना है, जो भी है दोस्तों माई फाइल या फिर दोस्तों आपका जो यहाँ पे लिखा हुआ अपने mobile में देख सकते हो file manager, ठीक है, इसको यहाँ पे लिख देना है file manager. तो दोस्तों यहाँ पे file manager लिख के अपने फाइल को जो है अपडेट कर लेना, ठीक है। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको आपको यहाँ पे अपने mobile के सेटिंग को open करना है, ठीक है। जब अपने mobile के सेटिंग को open करते हो दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। जैसे स्क्रॉल करोगे नीचे आप आओगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, आप में हो सकता है ऐप का ऑप्शन देखने को मिले, ठीक है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ से आपका दूसरा इंटरफेस निकल के सामने आ जाएगा, जैसे कि आपका यहाँ पे सारा का सारा एप्लीकेशन शो करेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखो, अगर आपका और जैसे कि मेरा जो है ओल्ड वर्जन mobile है, अगर आपका न्यू वर्जन होगा तो पूरा यहाँ पे ही शो कर देगा। अदरवाइज यहाँ पे देखो ऊपर में लिखता है शो सिस्टम प्रोसेस, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ओके। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है अपने जो है फाइल को, ठीक है। यहाँ पे file manager का जो ऑप्शन था इस पर आपको क्लिक कर लेना है। देख सकते हो यहाँ पे file manager का ऑप्शन देखने को मिलता है दोस्तों, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे फोर्स स्टॉप का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक कर लेना, ओके। फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके यहाँ पे स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन देखने को मिलता है दोस्तों, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे क्लियर डाटा कर देना है, ठीक है। क्लियर डाटा भी कर दो और यहाँ पे बैक कर देना है, ठीक है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे परमिशन का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप दोस्तों यहाँ से इसको अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद से आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों आप जैसे ही अपने file manager को open करते हो तो यहाँ पे इस तरीके से देख सकते हो टर्म ऑफ सर्विस यहाँ पे ओके कर देना है। उसके बाद से आपका यहाँ पे आ, इस तरीके से आपका इंटरफेस निकल के सामने आ जाता है। अब दोस्तों जो भी आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वॉक्यूमेंट जो भी अपने यहाँ पे जो कुछ होगा सब आपको यहाँ पे open हो जाएगा और इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर पाओगे। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो चैनल को भी सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट वीडियो मिलती रहे। दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए टेक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।